हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या। स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं भुनी हुई टमाटर की तड़के वाली चटनी। ये चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है और इसे बनाना बहुत ही इजी है, कोई भी इसे आराम से बना लेगा। टमाटर की चटनी तो आप कई तरह से बनाए होंगे, लेकिन एक बार इस तरह से बनाकर आप देखें, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड्स। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिले। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगता, ये बहुत ही इजी तरीके से बन जाती है और बहुत ही कम सामान में बन जाती है। तो यहाँ आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स, मैंने सारा सामान एक जगह इकट्ठा कर लिया है। तो यहाँ मैंने लिया है चार टमाटर पके हुए। तो पके हुए टमाटर लेने हैं हमें, इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। हरी मिर्च, अदरक का एक टुकड़ा, लहसुन की कुछ कलियाँ और धनिया पत्ती, इन सबको मैंने धो लिया है। तो सबसे पहले गैस ऑन करके हम एक जाली चढ़ाएंगे और जाली के ऊपर हमें टमाटर को रख देना है और अच्छे से हमें इसे भून लेना है टमाटर को। तो जब तक टमाटर हमारा भूनता रहेगा तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ मैंने गैस ऑन करके एक जाली चढ़ा दिया। अब उसके ऊपर टमाटर रख देंगे और गैस को हमें तेज़ नहीं रखना है, मीडियम से थोड़ा कम रखना है। अगर आप तेज़ रखेंगे तो ऊपर से टमाटर पक जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा, इसलिए हमें धीमी आंच पे इसे अच्छे से पकाना है ताकि अंदर तक पक जाए। तो इसे पकने देते हैं, हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स, मैंने टमाटर को पलट पलट के अच्छे से पका लिया है। ये चारों तरफ से अच्छे से पक गया है, ये देखिए। तो पूरा इस तरह से पक जाना चाहिए, कच्चा नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आप फिर मैश करेंगे तो मैश नहीं होगा अच्छे से। तो ये एकदम अच्छे से पक गया है। अब यहाँ गैस बंद कर देंगे और इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे टमाटर को। तो टमाटर अभी गर्म है तो चिमटे से पकड़ पकड़ के निकाल लेंगे। तो ये देखिए, मैं यहाँ निकाल ले रही हूँ और इसमें हम ठंडा पानी डालेंगे और इसके छिलके हम उतार लेंगे अच्छे से, टमाटर के छिलके। तो चलिए इसमें पानी डाल देते हैं। तो आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना इजी है, कोई ताम झाम नहीं है इसे बनाने में। तो यहाँ मैंने पानी डाल दिया टमाटर में। अब इसके हम छिलके उतार लेंगे। टमाटर अब ठंडा हो गया है तो इसके छिलके उतार लेने हैं। तो छिलके भी आसानी से उतर जाते हैं, ये देखिए। तो छिलके उतर गए। इसी तरह से हमें बाकी के उतार लेने हैं और इसे हमें अच्छे से मैश कर लेना है। अगर आपके पास मैश करने वाला है तो आप उससे कर लें या फिर हाथ से कर लें, जिससे भी आपको सुविधा लगे आप उससे करें, लेकिन अच्छे से मैश होना चाहिए, इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। ये देखिए, दूसरे का भी छिलका मैंने उतार लिया।
तो ये पूरा पहले हम उतार लेते हैं छिलके को और इसे अच्छे से मैश कर लेते हैं। तो छिलके उतारना भी एकदम आसान है, कोई झंझट नहीं है इसे उतारने में। अगर आपको ज़्यादा झंझट लगता है तो आप पकाने से पहले इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा दें तो और आसानी से छिलके उतर जाते हैं। लेकिन मैंने यहाँ तेल नहीं लगाया हुआ था, ऐसे ही मैंने इसे पकाया है। ये उतर गए हमारे। अब इस बर्तन को हम साइड में रख लेते हैं और टमाटर को अच्छे से मैश कर लेते हैं। तो आप हाथ से भी मैश कर लें, हाथ से भी अच्छे से मैश हो जाता है। इसे साइड में रख देती हूँ मैं। इसके बाद इसे मैश करने के बाद हम तड़के की तैयारी करेंगे। तो यहाँ मैंने टमाटर को अच्छे से मैश कर लिया, इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं हैं। ये देखिए एकदम अच्छे से मैश हो गया। तो टमाटर अगर अच्छा से पका रहेगा तो अच्छे से मैश हो जाएगा। अब चलिए इसमें तड़के लगा लेते हैं। तो यहाँ पहले मैं नमक डाल दे रही हूँ, तो नमक स्वाद के अनुसार डालें, ज़्यादा ना हो, अंदाज से डालिएगा। तो नमक डाल दिया मैंने। अब इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। तो इसे मैं अच्छे से इस तरह से मिला ले रही हूँ। तो नमक हमारा मिल गया। अब इसे साइड में रख देते हैं। और तड़के के लिए हम एक बड़ा चम्मच लेंगे। आप चाहे तो पैन में भी तड़के लगा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने सारी तैयारी इधर कर ली है। तो चटनी के लिए हम सरसों तेल यूज़ करेंगे। चटनी में आप सरसों तेल डालें तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये देखिए यहाँ मैंने सरसों तेल दो चम्मच डाला भर के। ये देखिए अब इसे हम गैस पे चढ़ा देंगे और इसमें हम अदरक जो काटे हैं वो, लहसुन और हरी मिर्च, इन तीनों को इसमें हमें डाल देना है और इसे पका लेना है। तो ये देखिए, लेकिन इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। आप ज़्यादा इसे एकदम ना जला दें, बस इसका कच्चापन दूर हो इतना ही हमें रखना है। इसके बाद चटनी के ऊपर इसे डाल देना है। तो यहाँ मैंने डाल दिया अच्छे से। एकदम ज़्यादा आप जला देंगे तो अच्छा नहीं लगेगा खाने में, बस इसका कच्चापन दूर हो उतना ही हमें इसे पकाना है। अब धनिया पत्ती डाल देंगे। तो धनिया पत्ती आप अपने पसंद के अनुसार डालें, ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा डालें, नहीं तो फिर कम डालें। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स, ये Tadke wali chutney कितनी जल्दी बनकर तैयार हो गई और कितनी ये टेस्टी बनी है। आप इसे दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत अच्छी लगती है खाने में। इसे बनाना जितना इजी है, ये खाने में उतना ही टेस्टी है। तो आप एक बार ज़रूर इस तरह से बना कर देखें। आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई। तो इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, पाँच से छः मिनट लगा है मुझे बनाने में और ये बनकर तैयार हो गई। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ, एक नए वीडियो में।